मद्यप्रदेश के रतलाम में फोर्लेंद पर सनावदा पाटे पर शनिवार की शाम को दो मोटरसाइकल पर सवार यूकों पर लाठी और चाकू उसे हमला कर दिया गया इस मामले में एक युवक की चाकू लगने से म्रत्य हो गई जबकि एक नाबालिंग कंभी रूप से गायल हो गया गायल को इलाज के लिए मेडिकल कॉलेज में बर्ति किया गया मुम्रे तक और गायल के परिजन सहीत बरी संख्या में लोग जिला चिकित सालय में पहुच गई थे पुलिस भी जिला चिकित सालय में पहुच गई थी दरसल मिली जानकारी के अनुसार रतलाम जिले के ग्राम नगरानिवासी नाराण सिंग बाटी उम्रोच 24 वर्ष और गुलाब सिंग मोटर साइकल पर सवार होकर रतलाम की ओर आ रहे थे तबी फोर्लेन के समीब सनावदा फाटे पर करीब 15-20 यूथ को ने रोक कर लाठियों से हमला कर दिया अचानक हुए हमले से दोनों मोटर साइकल पर पीछे बेठे दोनों यूवक जान बचाने के लिए मोटर साइकल से कूद गए जबकि मोटर साइकल चलाने वाले नाराण सिंग भाटी और गुलाप सिंग को घेड लिया दोनों पर हमलावरों ने पहले तो लाठिया बरसाई फिर चाकों से हमला कर दिया हमले में दोनों गंभी रूप से गायल हो गए घटना को देख आसपास के ग्रामीन आ गए ग्रामीनों को आता देख हमलावर भाग निकले ग्रामीनों ने पुलिस को सुचना दी पुलिस मौके पर पहुची पुलिस ने फिर दोनों को इलाज के लिए जिला चिकित साले पहुचाया मृतक और गायलों के समर्थकों की भीर को देखते हुए नगर पुलिस अरिक्षक हैमत चोहान भी बल के साथ जिला चिकित सालाय आ पहुचे नगर पुलिस अरिक्षक ने गायल से कटना करम की जानकारी जे और हमलावरों की तलाश के लिए दल को रवाना किया हमले की वज़े अभी इस पश्टर रूप से सामने नहीं आ पाई है पुलिस मृतक और गायल के साथ आए दो अन्य यूकों से जानकारी जुटा रही है लेकिन सूत्रों का कहना है कि मृतक और हमलावरों के बीच किसी बात को लेकर विवाद चल रहा था उसी विवाद में हमलावरों ने मृतक को बातचीत के लिए फॉर्लेंड पर बुलाया था पुलिस मामले की जाच में जुटी है टीम भारती नियूस लाटी चार्ज पहले लाटी से मानने लग गए फिर चक्कु अकु लिका रहा रहा चकु मार जाओं कित्य लोग आयते हैं वह कम से कम 20-25 जन्ह थे आप किसे लोग थे हैं आप किसे लोग थे हम तीन चार्ज आने पर यह बजह क्या थी क्यों बुलाया था चार्ज से लेक लिए क्या थे खर अफिले प्लाइज से लोग तीन तीन बहुत रहा बागा थी कित्य लोग चाफु में दोच्छ आने पे टाफित में आप को अपकी। अब बाग दोलुब को अबुड़ा भारो तो भारो और एकि बज़ए। अबस्क्राइब में आवारो में अबस।